नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। आईटीआई के आपके cbt exam होने हैं, अभी 7 अगस्त से स्टार्ट हो जाएंगे। ITI 2nd year electrician वाले बच्चों के लिए हमने एक विशेष सीरीज स्टार्ट की थी जिसका नाम है परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न, यानी हम इसे अगर इंग्लिश में शॉर्ट में बोले मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन। कहाँ रिपीटेड? आप सोच रहे होंगे कि अभी हमारा तो एग्जाम ही नहीं हुआ। माय डियर, वर्ष 2021, 2022, 2023 पिछले 3 सालों से ये वो क्वेश्चन है जो मोस्ट रिपीटेड थे आपकी हर दिन हर शिफ्ट में, क्योंकि cbt exam पर डे 3 शिफ्ट होती है, तो हर शिफ्ट में किसी न किसी दिन ये क्वेश्चन जरूर पूछे गए थे। ये वो क्वेश्चन है, 8वीं सीरीज है ये। इससे पहले 7 क्लासेज और हुई है। निवेदन करूंगा समय निकालकर उन सातों क्लासेज को भी जरूर देख लेना। ट्रेड थ्योरी में 38 में से 38 क्वेश्चन यानी 100% नंबर की गारंटी है, और अगर हो सके तो हमने इस साल आपको 21 क्लासेज इसकी टॉपिक वाइज दी है। प्लेलिस्ट बनी हुई है iti exam 2024 नाम से, उसको जाकर के ज़रूर देख लेना। अगर थ्योरी में 100% नंबर लेने हैं तो समय निकाल कर ये जरूर देखना। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, ड्राइंग, कैलकुलेशन, उनके भी प्रीवियस पेपर हल करवाए हुए हैं, तो प्लेलिस्ट जाकर के चेक करो। अगर इसी क्लास से जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो बहुत सारे बच्चे ना बिना सब्सक्राइब किए हुए भी देख रहे हैं, प्लीज़ चैनल को बिना सब्सक्राइब किए हुए क्लास नहीं देखनी है। फ़र्क क्या है मैं बताता हूँ। क्लास जब अपलोड होती है तो कई बार नोटिफिकेशन नहीं आता, लेकिन अगर चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है तो वो चीज़ आपके सामने ज़रूर पहुँच जाती है। आइए शुरू करते हैं आज के प्रश्नों से, और मैं आपको ले चलता हूँ आज के प्रश्नों की तरफ। आगे बढ़ने से पहले आपको एक जानकारी और देना चाहूँगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कीजिएगा। ऐप में आपके ITI 2nd year के फ्री टेस्ट अवेलेबल है, आप उनको अटेंड कर सकेंगे। इसी तरह के क्वेश्चंस है, यानी एकदम जैसा आपका cbt exam आता है ना वैसे ही, तो प्रैक्टिस करो ना। लेकिन एक बात याद रखना, ऐप डाउनलोड करते ही बच्चे क्या करते हैं, मैसेज करते हैं कि फ्री टेस्ट कहाँ है। प्लीज़ एक बार वीडियो देख लेना, फ्री टेस्ट VK Knowledge YouTube पर, उससे आपको तरीका पता लग जाएगा कि फ्री टेस्ट कैसे अटेंड करना है। समय निकाल कर इतना काम जरूर कर लेना, टेस्ट अटेंड जरूर करो ताकि अपना पता लग सके तैयारी का। आइए प्रश्नों से शुरू करते हैं। पहला सवाल, ओवरहेड लाइन पर उपयोग किए जाने वाले कंडक्टर का नाम क्या है? इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन था। हर दिन किसी न किसी शिफ्ट में जरूर था। जैसे 3 शिफ्ट होती है, कोई जरूरी नहीं कि तीनों शिफ्ट में हो, किसी एक शिफ्ट में जरूर था। क्लास 1 में हमने वो करवाए हैं जो हर दिन हर शिफ्ट में आते थे। क्लास 2 में भी वही क्वेश्चन करवाने की कोशिश की, लेकिन बाद में धीरे धीरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर आ गए। तो ए सी एस आर इसका उत्तर आएगा। पूरा नाम होता है aluminium conductor steel reinforced. Paper में ये भी सवाल पूछा जा सकता है कि इस स्टील तार का काम क्या है, ए सी एस आर तार में स्टील तार का काम क्या है। तो ये उस, अ, हमारी लाइन को या तार को मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करवाता है।
यांत्रिक मजबूती प्रदान करता है, यांत्रिक सामर्थ्य प्रदान करता है। याद रख लेना, क्वेश्चन वो भी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन ये भी इंपॉर्टेंट है। अब है ना, एक के आसपास जितने संभावित क्वेश्चन बनते हैं उनको साथ में करना है, कुछ भी छोड़ना नहीं है, स्किप नहीं करना है। आप ये सोचो कि अब मैं एक ही क्वेश्चन बता रहा हूँ तो एक ही पढ़ूँ, नहीं जी। आइए सेकंड सवाल पर, डोमेस्टिक कंज्यूमर्स, घरेलू उपभोक्ता जो होते हैं उनके लिए एसी डिस्ट्रीब्यूशन की लाइन कौन सी है? देखो भैया, या तो हमें 415 वोल्ट दी जाती है या हमें 240 वोल्ट दी जाती है। कैसे? ये दी जाती है थ्री फेज के कंज्यूमर को, ये दी जाती है सिंगल फेज के कंज्यूमर को। बस सिंपल सा एग्जाम्पल है। ये रहा आपका पहला ऑप्शन। हमें क्वेश्चन के ए ऑप्शन के साथ जाना है, 415 वोल्ट और 240 वोल्ट सप्लाई, ठीक है ना। अच्छे से कवर कर लेना। देखो थोड़ा स्पीड से जरूर चलेंगे क्योंकि ये वो क्वेश्चन है जो पहले हम आपको टॉपिक वाइज क्लासेज में ना समझा चुके हैं यार। अगर आप वो 21 क्लासेज देख लेंगे ना तो एक क्वेश्चन को पूरे कारण के साथ उत्तर बताया है। विश्वास दिलाता हूँ इतना डीपली आपने शायद आईटीआई में भी नहीं समझा होगा। एक बार वो क्लास जरूर देखना। सवाल देखो, ओवरहेड चालकों पर स्किन इफेक्ट का क्या प्रभाव होगा अगर चालक का व्यास बहुत छोटा है, यानी चालक का साइज एक सेंटीमीटर से भी कम है। देखो स्किन इफेक्ट के बारे में सबको पता होगा, त्वचा प्रभाव जो होता है ना वो चालक के व्यास पर बहुत निर्भर करता है, आपको भी पता है। ओवरहेड लाइन जो होती है ना उसमें हमारे पतले पतले स्ट्रैंड्स हमने क्यों लिए, एक मोटा तार भी तो ले सकते थे ना। बस सिंपल सी बात है, तार जितना पतला होगा स्किन इफेक्ट उतना ही कम होगा। एक एम एम से भी अगर छोटा है तो बेकम्स नेग्लिजिबल, यानी त्वचा प्रभाव नए के बराबर हो जाएगा। व्हाट इज स्किन इफेक्ट, ये है क्या, थोड़ी इस पर चर्चा कर लें। तो स्किन इफेक्ट होता है कि करंट जो होती है वो तार की ऊपरी सरफेस से अधिकतम चलने का प्रयास करती है, यानी इतना मोटा कोई कंडक्टर है तो करंट का डेंसिटी तो यहाँ पर ज़्यादा है इस सरफेस एरिया पर, ये वाला पोर्शन जो है ना है ही नहीं। इसलिए कह रहे हैं कि अगर very high frequency like giga hertz पर कोई सप्लाई देनी है तो वहाँ होलो कंडक्टर का इस्तेमाल करते हैं। होलो कंडक्टर मतलब खोखले चालक लेंगे क्योंकि बीच वाला हिस्सा तो वहाँ काम ही नहीं आ रहा। अगला सवाल, प्रेशराइज्ड वाटर रिएक्टर बॉयलर का उद्देश्य क्या है? देखो भैया, जो न्यूक्लियर पावर प्लांट होते हैं ना उसमें पी डब्ल्यू आर और एक होता है हॉट वाटर रिएक्टिंग बॉयलर। ये बॉयलर के दो विशेष प्रकार होते हैं। कहने का मतलब न्यूक्लियर पावर प्लांट का ये रिएक्टर है, ठीक है ना, जहाँ पर नाभिकीय विखंडन क्रिया की जाती है। तो वो कहता है पी डब्ल्यू आर वाला क्यों लेते हैं? दरअसल इसके सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कि जो पावर डेंसिटी होती है ना वो बहुत अधिक होती है। शक्ति घनत्व जो होता है वो सबसे अधिक इसी में ही होता है। हॉट वाटर रिएक्टर और प्रेशराइज्ड वाटर रिएक्टर दो तरह के रिएक्टर होते हैं न्यूक्लियर पावर प्लांट के लिए। खैर अभी तो cbt exam होना है, सीधा सीधा आपसे क्वेश्चन पूछेंगे, तो पी डब्ल्यू आर वाला ऑप्शन देखो, It has power, high power density, उच्च शक्ति घनत्व इसके अंदर होता है। इस ऑप्शन को सही करना है। ए बी सी डी बदल सकते हैं, नाम उसके अंदर जो चीज़ लिखी हुई है वो नहीं बदलेगी, इसलिए अंदर वाली बात को थोड़ा सा याद रखना। और हाँ माय डियर स्टूडेंट, आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, बिना लाइक के नहीं देखना है यार, कर दो फटाफट एक ऐसे बटन दबाना है यार, इतनी सपोर्ट तो हमारे लिए कर ही सकते हो ना। आपने चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है तो ठीक, नहीं किया हुआ तो प्लीज़ करो, लेकिन अपने दोस्तों से भी करवाओ, भेजिए उनको क्लास। ये एक बार अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप में इस क्लास को शेयर कर देंगे, मैं विश्वास दिलाता हूँ कि जो बच्चा क्लास देखेगा ना पक्का सब्सक्राइब करेगा, क्योंकि इस तरह से हम चीज़ों को एक्सप्लेन कर रहे हैं। और अब तो आप nd ईयर पास कर लोगे तो कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करनी है। हम तो साल में नौ महीने भर्ती परीक्षाओं वालों को ही अपडेट देते हैं, पढ़ाते हैं, तीन महीने आप आईटीआई वालों को समय देते हैं, तो काम जरूर आएगा चैनल आपके लिए। प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब आप भी करें, दोस्तों से करवाई। सवाल देखो, किस प्रकार का एसी ट्रांसमिशन यूनिवर्सली अपनाया गया है, मतलब हम जो ट्रांसमिशन सप्लाई करते हैं वो किस तरह की होती है। देखो भारत में अपने पास लाइन होती है मोस्टली चार, दो, दो ट्रांसमिशन की, दो डिस्ट्रीब्यूशन की, primary transmission, secondary transmission, primary distribution, secondary distribution. तो जो हमारी दो ट्रांसमिशन वाली और एक डिस्ट्रीब्यूशन वाली लाइन है ना, ये हमेशा थ्री फेज थ्री वायर लाइन होती है, ध्यान रखना। कौन सी होती है? थ्री फेज थ्री वायर लाइन होती है। एक लाइन होगी थ्री फेज फोर वायर की, इसमें थ्री फेज का कहीं और ऑप्शन ही नहीं है। अच्छा एक चीज़ और बताऊं, अब देखो ट्रांसमिशन की अगर बात कर रहे हैं तो ट्रांसमिशन तो थ्री फेज भी होता है ना। इन बेवकूफ़ों ने, सॉरी पेपर बनाने वाले ने मतलब थ्री फेज का ऑप्शन ही नहीं दिया। भाई बच्चा कंफ्यूज कहाँ होता कि थ्री फेज थ्री वायर और थ्री फेज फोर वायर दो ऑप्शन होते, तब कंफ्यूज होता ना। तो आपको तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं रखनी है। तीन फेज और तीन तार वाली हमारी जो है वो सप्लाई सबसे ज़्यादा हम इस्तेमाल करते हैं। आपको यहाँ डी ऑप्शन के साथ जाना है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है, खूब रिपीट हुआ था ये, है ना। उम्मीद है इस बार भी आपके एग्जाम में रिपीट हो जाए। अब कौन है खुश नसीब जिसकी शिफ्ट में ये आएगा। हाँ, आपका एग्जाम जिस दिन हो उस दिन हमें ज़रूर बताइएगा कि आज मेरा इस शिफ्ट में पेपर था और ये ये क्वेश्चंस आए थे। स्क्रीनशॉट लेकर भेज देना हमें। सवाल देखो, एयर सर्किट ब्रेकर में क्या फॉल्ट है अगर लोडिंग पर सर्किट रुक रुक कर ट्रिप हो रहा है, यानी सर्किट ब्रेकर है जैसे लोड डाल रहे हैं ट्रिप हो जाता है थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर तो चल रहा है फिर ट्रिप हो जाता है, थोड़ी देर चल रहा है फिर ट्रिप हो जाता है। देखो एक चीज़ ध्यान रखना, सर्किट ब्रेकर अगर थोड़ी देर बाद ट्रिप हो रहा है ना, इसका मतलब लोड जो है ना वो ज़्यादा है और रिले जो है ना वो अंडर रेटिंग वाली है, या फिर यूँ कहें कि रिले की सेटिंग से लोड ज़्यादा है। जैसे रिले हमारा सौ एम्पीयर की सेटिंग पर है तो करंट सौ एम्पीयर से ज़्यादा है ये बोल सकते हो, या फिर यूँ कहें कि वास्तव में करंट डेढ़ सौ एम्पीयर का था, गलती से रिले को कम पर सेटिंग कर दी हमने, टेक्नीशियन से गलती हो ही सकती है ना। तो इसका ए ऑप्शन रहेगा, incorrect setting of relay, relay की गलत सेटिंग है।
रुक रुक कर ट्रिप हो रहा है। अगर डायरेक्ट ट्रिप होता, कंटिन्यूस ट्रिप मारता, तो फिर कोई और फॉल्ट होता है जिसमें ज़्यादातर मैकेनिकल फॉल्ट आता है। ठीक है श्रीमान, आइए अगले सवाल पर। क्वेश्चन समझ में तो आ रहे हैं ना? देखो अगर मैं आपसे ये पूछूं कि बताओ बात समझ में आई क्या, तो इसका जवाब आप कैसे दोगे, यस और नो। यस का जवाब ऐसे ही मिलता है कि लाइक्स। एक बच्चा अगर यस के रूप में हमें लाइक कर गया तो हम समझ लेते हैं कि 200 बच्चों ने लाइक किया, मतलब ये है वो 200 बच्चे जिनको अच्छे से पसंद आया। देखो सवाल, एच टी ओवरहेड लाइनों में अंतिम सिरे पर किस प्रकार के लाइन इंसुलेटर का इस्तेमाल करते हैं? ध्यान रखना दो क्वेश्चन है। एक तो एच टी स्पष्ट लिखा हुआ होना चाहिए, अगर कहीं पर एल टी लिख दिया तब क्या करोगे वो भी बताऊंगा, दोनों सुन लो। तो माय डियर एच टी वाले के लिए तो आपका आएगा डिस्क इंसुलेटर, ठीक है ना। हाई टेंशन वाले में तो आपका आएगा डिस्क इंसुलेटर, लेकिन अगर एल टी वाला लिख देना तो इसके लिए आएगा आपका सेकल इंसुलेटर, जो कि इसमें ऑप्शन में ही नहीं है, ठीक है ना। डेड एंड कॉर्नर लिख दे, ऐसा कुछ भी लिख देना, अंतिम पोल लिख दे, कॉर्नर लिख दे, तो एल टी एच टी लिखा हुआ होना चाहिए, ये ध्यान कर लेना। एच टी में आएगा डिस्क इंसुलेटर, ठीक है ना, और एल टी सिस्टम के लिए करना है shackle insulator. Pin insulator straight line में लगता है, सीधी लाइन जब चलती हो 33 केवी तक की सीधी लाइन में इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, याद रखना। इसके लिए एल टी एच टी दोनों ही हो गए फिर, क्योंकि 33 केवी तो एच टी में जाता है, प्रसारण की लाइन वोल्टेज मानी जाती है, ठीक है। क्वेश्चन है शानदार, वैसे बहुत बढ़िया है, अच्छे से याद रखना। यूपीएस का सवाल देखो भाई, यूपीएस में कम बैकअप का कारण क्या है? बैकअप पूरा नहीं है। पहले तो देखो क्वेश्चन है कि यूपीएस का पूरा नाम भी आ सकता है, बहुत बार पूरा नाम इसका पूछा जा चुका है। अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई होता है एक, इसमें वो पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन वाला भी है, पीडब्ल्यूएम। यूपीएस में पीडब्ल्यूएम का पूरा नाम क्या है? पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन पूरा नाम होता है। और यूपीएस का है अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई, ठीक है। अब वो कह रहा है बैकअप कम है। देखो भाई यूपीएस में बैकअप कौन करता है? बैटरी। कौन करता है? बैटरी। और बैटरी की क्या होती है? अपनी एक कैपेसिटी। बैटरी की क्षमता की इकाई क्या होती है? Ampere hour. सिंपल सी भाषा में मैं कहूँगा कि बैटरी की कैपेसिटी जो है ना वो कम है। बैकअप कम का मतलब है कि 8 घंटे चलना चाहिए था, 3 घंटे बाद ही वो डैमेज वो हो गया, डिस्चार्ज हो गया, तो बैटरी की नहीं है कैपेसिटी। डी ऑप्शन रहेगा। Ampere hour capacity of battery is not sufficient, battery का एच क्षमता पर्याप्त नहीं है। समझ रहे हो बात को? क्लियर हो रहा है पॉइंट सबका? भी सिंपल भाषा में चीज़ देखने को मिल रही है कि यूपीएस बैकअप नहीं कर पा रहा है तो बैटरी प्रॉपर नहीं है। बैटरी पैरेलल में एक दो और जोड़ दो, है ना। बैटरी की जब रेटिंग बढ़ेगी तो हो जाएगा काम, या फिर बैटरी बड़ी लगा दो, बारह ए एच की बैटरी लगाने की जगह फोर्टी एट एम्पियर आवर की लगा दो। सवाल देखो, प्रकाश की तीव्रता अधिक होगी तो सोलर सेल का आउटपुट क्या होगा। देखो सोलर सेल में दोनों क्वेश्चन आए हैं, प्रकाश तीव्रता घटेगी तब क्या होगा और प्रकाश तीव्रता बढ़ेगी तब क्या होगा, इसमें अधिक लिखा हुआ है, बात एक ही है। फर्स्ट ऑफ ऑल सवाल आता है सोलर सेल बनता किसका है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। वैसे रिपीटेड क्लास में करवा चुका हूँ, अगर आपने वो सात क्लासेज इससे पहले देख लिए तो पता लग गया। सोलर सेल सिलिकॉन का बनता है। सोलर सेल का सिद्धांत क्या है, फोटोवोल्टिक सिस्टम पर काम करता है। तो लैंग्वेज बदलकर क्वेश्चन पूछते हैं कि फोटोवोल्टिक किसका बना होता है, उत्तर दोनों का एक ही करना है, सिलिकॉन सिलिकॉन। ठीक है, ये मैं बता चुका हूँ। अब आता है सवाल सोलर सेल का। देखो सोलर सेल की आउटपुट डिपेंड करती है सूर्य का प्रकाश उस पर कितना गिरता है। अगर प्रकाश बहुत अधिक मात्रा में गिरेगा तो अच्छा आउटपुट देगा, यानी उसकी आउटपुट वोल्टेज बढ़ेगी। लेकिन एक पेपर में ये भी था, प्रकाश की तीव्रता कम होती है या घटती है तो क्या होगा, तो उसमें वोल्टेज घट जाएगा। दोनों याद रखने हैं। आपके पेपर में कौन सा आता है वो देखा जाएगा। बाकी इस क्वेश्चन से पहले सवाल वो आने की संभावना है कि सोलर सेल किसका बना होता है, इसलिए। लेकिन वही है ना कि वो किसी एक की शिफ्ट में अगर आ गया तो उसी दिन सेकंड शिफ्ट होगी तो कम चांस रहते हैं कि वो नहीं आएगा। सवाल देखो, जॉइंट को बांधने वाली एल्यूमिनियम कोर वाली कंडक्टर को स्पार्किंग को कैसे रोकना है, इसके दो क्वेश्चन आते हैं। पेपर में सवाल आया कि जो बाइंडिंग वायर होती है वो हम एकदम क्लोज क्यों रखते हैं, टाइट क्यों रखते हैं, पास पास और पूरी तरह से खिंची हुई क्यों होती है, और ऑप्शन था अवॉइड स्पार्किंग। क्या था? टू अवॉइड स्पार्किंग। और यहाँ क्वेश्चन उल्टा पूछ रहा है कि स्पार्किंग रोकने के लिए क्या कर, भाई तार लूज होगी तो स्पार्किंग होगी। अगर आपने तार को बांधने के लिए जो जॉइंट लगाया, मान लीजिए ब्रिटानिया जॉइंट लगाया है, तो अगर वो आपका ब्रिटानिया जॉइंट प्रॉपर लगा हुआ है तो कभी स्पार्किंग नहीं होगी, लूज है तो स्पार्किंग होती है। ये तो फर्स्ट ईयर में सबसे पहले बताया जाता है, ठीक है। तो बी उत्तर आएगा making binding turn very tight, बांधने वाली तारें अगर पूरी तरह से खिंचाव लगा करके बंधी हुई होगी तो कोई स्पार्किंग नहीं होगी। और उल्टा क्वेश्चन आया, तार टाइट क्यों बांधते हैं, पास पास क्यों बांधते हैं। हालांकि इसमें दो चीज़ें हैं, पास पास भी होना चाहिए, वो सही कह रहे हैं। अच्छा जी, अगला सवाल, एमसीबी का एक क्वेश्चन जरूर आएगा, चाहे जी सीरीज का आ जाए चाहे एल सीरीज का आ जाए, इन दोनों के पूरे चांसेज रहते हैं, है ना। देखो एल सीरीज जो होती है ना, ये होती है आपके हीटिंग वाले उपकरणों के लिए, और जी सीरीज होती है आपके इंडक्टिव लोड के लिए, यानी मोटर वाले के लिए। अब यहाँ पर इंडक्टिव लोड किस में आएगा, एसी में।
मोटर किसमें है? एसी में है। ओवन और गीजर दोनों के लिए कौन सी है? एल सीरीज है। याद रहेगा क्या बताओ, याद रहेगा क्या बताओ, कोई समस्या नहीं है ना। सिंपल सवाल है, बेसिक क्वेश्चन है, आएंगे ज़रूर। एमसीबी का एक क्वेश्चन पक्का है, एमसीबी का पूरा नाम तक आया हुआ है, है ना। क्या बात कर रहे हो, इतना इजी क्वेश्चन के मतलब एमसीबी का पूरा नाम क्या है? 100 एम्पेयर से ज़्यादा रेटिंग के लिए कौन सा ब्रेकर काम में लेंगे? एमसीसीबी में एम का क्या मतलब है? ऐसे ही क्वेश्चन बने। सवाल देखो, ज्वारीय शक्ति स्टेशन में बैराज का क्या काम है? जो हमारे टाइडल एनर्जी होती है उसमें बैराज क्यों बनाया जाता है? पानी को कंट्रोल करने को ही तो बैराज बोलते हैं। बैराज क्या है, एक तरह से गेट टाइप में ही तो मान लीजिए आप, है ना। ये रहा, tap the water at the entrance of gulf, खाड़ी के प्रवेश द्वार पर पानी को कंट्रोल करना, जहां एंटर कर रहा है पानी उनको रोकने के लिए बैराज गेट ही मान लो एक तरह से, जहां बहुत सारे गेट लगे हुए हो। क्वेश्चन अच्छा है, ए बी सी डी से अच्छा है कि आप उनका जो अंदर चीज़ें लिखी हुई है उनको अच्छे से याद करना साथ में। देखो भाई, हमारा काम है आप तक चीज़ें पहुंचाना। cbt exam तक साम दाम दंड भेद इसको याद कर लो, बहुत काम आएगी चीज़ें। cbt exam के बाद भी देखो, आप तो अब nd ईयर पास कर लोगे तो nd ईयर के बाद आपको तो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी करनी है। भर्ती परीक्षाओं के लिए बहुत डीपली जाना पड़ेगा, क्योंकि बच्चे पहले से ही बहुत आईटीआई वाले बाहर बैठे हैं, लाखों स्टूडेंट बेरोजगार है। एक वैकेंसी आती है तो सारे कूद कर पड़ते हैं, कंपटीशन हाई है। nd ईयर पास कर लो ना, उसके बाद जीरो से शुरू कर देना वापस पढ़ना, टच से कभी मत हटना। खैर कभी मोटिवेशन वाली बात में भी बताएंगे। थर्मल पावर प्लांट में स्टीम लिखा है, स्टील थ-, स्टीम थर्मल को किस घटक का उपयोग फ्लू गैस से फीड वाटर गर्म करने के लिए काम में लेते हैं? इसका, उम, आंसर है इकोनोमाइजर, हिंदी में बोलते हैं मितोपयोजक। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से याद रख लेना। मितोपयोजक बोलते हैं इसे, इंग्लिश में बोलते हैं इकोनोमाइजर। ये फ्लू गैस से फीड वाटर को गर्म करने का काम करता है। फीड वाटर वो होता है जो बॉयलर की तरफ जा रहा होता है। बॉयलर का भी काम आया हुआ है, तो बॉयलर पानी को भाप में बदलने का काम करता है। बॉयलर के एक तो भट्टी सी होती है जिसमें आग जलती रहती है, बॉयलर में आधा पानी और आधी भाप होती है, तो बॉयलर का काम होता है, ठीक है ना। सुपर हीटर वो होता है जो बॉयलर से वाष्प बनती है, उसकी टेम्परेचर को बढ़ाना और उस वाष्प से नमी दूर करना। टरबाइन की तरफ जाने वाली भाप में नमी नहीं होती है। हमारे घर में जितने भी ये स्टीम निकलती है ना, जैसे कुकर में कभी अपन ने देखा हो स्टीम निकलती है तो उसमें तो मॉइस्चर होती है।
वो जो टरबाइन की तरफ जा रही होती है ना नमी, अब स्टीम, उसमें नमी नहीं होती है, वो सुपर हीटर ही सुखाने का काम करता है। और एपीएच क्या करता है, air pre heater primary air से, क्योंकि देखो आग लगने के लिए फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा ऑक्सीजन यानी हवा की ज़रूरत पड़ती है, तो वो हवा जो है ना वो नमी युक्त नहीं होनी चाहिए, नमी होगी तो वो कोयले को सुखा देगी, भिगा देगी, तो गर्म हवा भेजते हैं, इसलिए एयर प्री हीटर होता है। ठीक है भाई, मैं तो थर्मल प्लांट में ही हूँ तो यार ये चीज़ें तो मुझे अच्छी तरह से पता ही होगी, इसलिए डिटेल से आपको चीज़ें बताइए, प्रैक्टिकली देखते हैं हम तो। ठीक है, आइए अगले सवाल पर। गैर परंपरागत ऊर्जा सोर्स कौन सा है? इनमें से सवाल पक्का आएगा। देखो गैर परंपरागत का मतलब होता है जिसमें हम अभी बना रहे हैं या पुराने तरीके से नहीं बनाते आ रहे हैं। देखो डीजल वाला पुराना है, भाप वाला पुराना है, पानी से भी हम काफ़ी लंबे समय से बिजली बना रहे हैं, लेकिन विंड पावर जो है ना ये लेटेस्ट है, सोलर भी लेटेस्ट वाला ही है। ठीक है, पवन ऊर्जा, पवन चक्की जो है वो गैर परंपरागत ऊर्जा सोर्स की श्रेणी में जाएगा। ये तीनों परंपरागत में रख देना। परंपरागत का मतलब होता है ट्रेडिशनल तरीके से जिससे लाइट बनाते आ रहे हैं। गैर पारंपरिक बिजली उत्पादन का फ़ायदा क्या है? देखो इनके सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो है ना ये है मोर रिलायबल करना। वैसे हालांकि इसके कई सारे हैं, वैसे तो ये भी सही है, लो इनिशियल कॉस्ट, कोई खास प्रारंभिक लागत भी नहीं होती, वैसे प्रारंभिक लागत तो होती है, रनिंग कॉस्ट नहीं होती है इनकी। और रिड्यूस पॉल्यूशन, प्रदूषण घटाने का काम भी करते हैं। और अधिक भरोसेमंद, ठीक है लाइट दे देंगे, वैसे तो भरोसेमंद तो इनको नहीं कह सकते यार। मौसम ख़राब हो गया तो आपका सोलर बैठ गया, बरसात नहीं आई तो आपका हाइडल बैठ गया, हवा नहीं चल रही है तो आपका विंड भी ख़राब हो गया। फिर भी ऑप्शन के हिसाब से आपको मोर रिलायबल, अधिक विश्वसनीय, अधिक विश्वसनीय, अधिक भरोसेमंद, इसी ऑप्शन के साथ जाना, क्योंकि आपको अभी नंबर लेने हैं cbt exam में, तो उसी को ही सही मानते हैं जो कि आपकी असाइनमेंट में निमी वालों ने सही कर रखा है। तो बस माय डियर स्टूडेंट, आज की क्लास यही रोकेंगे। उम्मीद कर रहा हूँ बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे। कौन कौन है जिसने क्लास पूरी देखी है ये कमेंट करके ज़रूर बताना। बहुत सारे बच्चे पाँच सात मिनट देख के बाहर हो लेते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ऐप डाउनलोड कर लो, साथ में टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लो, छोटे छोटे अपडेट वहीं टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड करवाते हैं। बहुत धन्यवाद।